हम यह डिसकस कर रहे हैं के सेक्शन 12.2 of CPC के तेहत जो एप्लिकेशन दिया जाता है वो कब काबले समाहत नहीं होता है यानि एप्लिकेशन अंडर सेक्शन 12.2 of CPC is not maintainable हमारे सामने केस लाहे 1997 ACMR पे जो है 610 सुप्रिकोटा पाकिस्तान की केस लाहे जज्जमेंट है इसमें एक इशू को एड्रेस किया गया है जहाँ पर सेक्शन 12.2 के तेहत एप्लिकेशन मेंटेनेबल नहीं होता है डिसकस करते हैं सेवल प्रोसीजर कोड 1908 सेक्शन 12.2 कांस्टिउशन आउप पाकिस्तान 1973 आर्टिकल 185 क्लास 3 एप्लिकेशन अंडर सेक्शन 12.2 CPC आफ्टर फाइलिंग रिवीव पिटिशन्स मेंटेनेबिलिटी यानी सेक्शन 12.2 के तेहत आपने अप्लिकेशन दायर किया कब रिवीव पिटिशन के बाद अब यह जो एप्लिकेशन है क्या मेंटेनेबल है या नहीं है एप्लिकेशन अंडर सेक्शन 12.2 CPC फार सेटिंग एसाइड जज्जमेंट अफ सुप्रिंग कोट अब वो जज्जमेंट सुप्रिंग कोट ने फाइनली पास किया है अब उसको सेट एसाइड करना है सेक्शन 12.2 के तेहत चो ग्राउन दिये गए है फ्राइड है मिसर प्र चुरुदिक्शन है अब क्या यह सकाबल समात है या नहीं है प्राइर टू फाइलिंग अफ सच एप्लिकेशन टू रिवीव पिटीशन वार फाइल्ड सीकिंग रिवीव आफ जज्जमेंट इन क्वेस्चन और इन बोट दोस पिटीशन पिटीशन पिटीशनर आलसो एप एप्लिकेंट्स यह बताया गया कि जो अभी इंप्लिकेशन जो बारतों के तह दाएर किया है इससे पहले रिवीव पिटीशन दो दाएर किये गए थे जिसमें एक एप्लिकांट जो अभी है वो भी प्रेजेंट हो गया हाजर हो गया यानि वो भी फरीग था पिटीशनर्स कंटेंशन देट शी बिंग पर्मेनेंट रिजेडेंट आफ केनेडा डिड नाट अपॉइंट एनी कोंसल तो फाइल रिवीव पिटीशन वाज नाट सपोर्टीड बाई एनी मिटीरियल अन रिकार्ड बताया गया कि पिटीशनर ने यह प्ली ली कि मैं केने तरह कोई एविडेंस मौजूद नहीं है एप्लीकेशन अंडर सेक्शन ट्वेल टू सीपी सी उड नाट लाई आफ्टर डिसमिसल आफ रिवीव पिटीशन बाई सुप्रिंग कोर्ट काटेगोरी कली एक्स्प्लेइन किया गया के सेक्शन बारा दो किते जो अप्लीकेशन दिया जाता है वो मेंटेनेबल नहीं होगा आफ्टर डिसमिसल आफ रिवीव पिटीशन एप्लीकेशन अंडर सेक्शन ट्वेल टू सीपी सी वाज डिसमिस्ट इन सरकमस्टांसीज खलास है के एप्लीकेशन को फिर खारच कर दिया गया यानि बारा दो के तहत जो अप्ली इसिडेंट में डिसकस करते हैं 2008 सेमर पेज जो है डबल टू सिक्स सुप्रिंग कोटा पाकिस्तान की केसला है डिसकस करते हैं सेवल प्रोसीजर कोड 1908 सेक्शन ट्वेल टू कॉंस्टिशन आफ पाकिस्तान 1973 आर्टिकल 185 क्लास 3 & 188 एप्लीकेशन फर चेलेंजिंग अफ जज़्जमेंट डिग्री और आडर अंपली और फ्राट एंड मिस्रेप्रेजेंटेशन अप्लिकेशन दायर किया गया है उसमें वेलिडिटी यानि जज़्जमेंट डिग्री जो आडर पास हुआ है उसको फ्राट और मिस्रेप्रेजेंटेशन के ग्राउंड के बुनिया पे चैलेंज किया गया है मेंटेनेबिलिटी अब क्या यह मेंटेनेबल है या नहीं है एप्लिकेशन अंडर सेक्शन ट्वेल टू सीपी सी वाजनाट इंटर्टेनेबल आफ्टर डिस्मिसल आफ पेटिशन फार लिव टू अपील बिफोर सुप्रिंग कोट एंड रिवीव पेटिशन एक्स्प्लेइन क्या गया के बारत दो के तह जो अप्लिकेशन दिया जाता है वो मेंटेनेबल नहीं होगा एंटेनेबल नहीं होगा अफ्टर डिस्मिसल आफ रिवीव पेटिशन इफ अपोईंट हैड नाट बिन राइजड एट हैरिंग आफ सेड पेटिशन नाट इवन एट रिवीव स्टेज बिफोर दे सुप्रिंग कोट नो नीव पॉइंट अफेक्ट अर ला कुट बी अलाओ तो बी अरुगड इन दा प्रोसीडिंग अंडर सेक्शन 12 तो सीपी सी एक्स्प्लेइन किया गया के जो पॉइंट आपने पहले अराइज नहीं किय अब बाद में वो पॉइंट उटा नहीं सकते नो निव पॉइंट अफेक्ट अर ला कुट नाट बी अलाओ या नहीं है कि उस पर आरगो बहस किया जाए और इसलिए सेक्शन 12 के तह जो अप्लिकेशन दिया जाता है वो काबले समाहत नहीं है क्यूंकि एप्लिकेशन वेक्सेशन इन नेचर फाइल विद एंटेंड तो प्रोलांग द प्रोसीडिंग्स एंड तो हरस्थ रिस्पांडेंट्स अपील वाज डिस्मिस्ड एवार्डिंग टोकन कास्ट आफ आरेस 5000 तो रिस्पांडेंट्स फार अननेसेसरली ड्रेगिंग देम टू दा कोट बता नंबा के इंचा जाए इसलिए ये काबले समात नहीं है अपील जो ती उसको डिस्मिस कर दिया और पांचाज़ रुपे रिस्पांडेंट्स को दिये जाए यानि एक तरह फायन कर दिया 5000 रुपे वह इसलिए देंगे कि वह बिलावजा कोट में कसीट रहा है कि वह बिलाव नहीं है